इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाहले। तो उसमें हमारी कोई जब्मिदारी नहीं होगी। GERD एक पुरानी यानि की दीर्ग कालेक स्थिती है जो कभी कभार होने के बजाए लगातार नाराजगी होने जैसी है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपके पेट के उपर की मास पेशी बहुत अधिक आराम करती है और पेट की सामगरी को आपके अनप्रनाली और मूह में वापस आने देती है। लैंसो पेट जूनियर पंदरा टैबलेट DT औरंज प्रोटॉन पंप इन्हिबिटर नामक दवाओं के समूह के अंतरगत आता है। यह आपके पेट में बनने वाले एसिट की मात्रा को कम करता है और नाराजगी और एसिड रिफलक्स से जुड़े दर्द से राहत देता है। आपको इसे ठीक वैसे ही लेना चाहिए जैसा कि इसके प्रभावी होने के लिए निर्धारत किया गया है। जीवन शैली में कुछ सरल परिवर्तन GERD के लक्षणों को कम करने में मदद कर सकते हैं। इस बारे में सोचे की कौन से खाद्य पदार्थ नाराजगी पैदा करते हैं और उनसे बचने की कोशिश करें। छोटे और लगातार भोजन करें। यदि आप अधिक वजन वाले हैं तो वजन कम करने का प्रयास करें और आराम करने के तरीके खोजने का प्रयास करें। सोने के 3-4 घंटे के अंदर कुछ न खाएं। इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें। इसे लेने से पहले इसे एक गिलास पानी में घोल लें। लैंसोपिट जूनियर 15 टैबलेट DT औरंज को खाली पेट लेना है। लैंसोपिट जूनियर 15 टैबलेट DT औरंज एक प्रोटोन पंप इनिबिटर यानि की PPI है। या पेट में एसिद की मात्रा को कम करके काम करता है जो एसिद से संबंधित अपच और नाराजगी से राहत दिलाने में मदद करता है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन आन ओन नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।